हेलो गाइज तो कैसे वाप आई होप सबके सब बढ़िया होगे और जितनी भी मैंने रिसेंट में आईफोन वाली वीडियो दी हैं उन पे एक कमेंट काफी जादा आया है कि आईफोन के अंदर नेटवर्क इस्यूज थोड़े बहुत रहते हैं तो यह बात मैं मानता हूँ कि आईफोन में आपको थोड़े बहुत नेटवर्क इस्यूज देखने को मिलते हैं यहां पर आपको जब भी लगता है कि आपने अपना प्लेस चेंज किया है यहां आपको यह एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन जाते हो तो वहां पर आपको जो टावर है ना वो ठीक से अड़ेप्ट नहीं कर पाता आपका फोन तो उसके लिए क्या करने है आपको एक बार एरोप्लेन मोड पर डालना है ताकि जो आपकी नेटरवर्क सेटिंग्स हैं वो एक बार मलकी रिसेट हो जाए और उसके बाद जैसे आप ओन करोगे ना तो यहां पर आपका जो नेरेस टावर है उसको रीच करेगा तो यहां प करने आपको सेटिंग्स में जाना है और सेटिंग्स में जाने के बाद यहां पर आपको जर्नल में जाना है और जर्नल में जाने के बाद यहां पर है ना आपको एक नीच ऑप्शन मिलता है ट्रांसफर और रिसेट आइफोन का तो यहां पर आपको इसक्यू पर क्लिक करना तो यहाँ पर आपको reset क्या करना है network setting को reset करना है network setting को reset करोगे तो आपका जो device है वो एक बार मलकी completely reboot होके फिर वापिस आएगा तो मैं यहाँ पर network setting पर click करता हूँ यहाँ पर मेरा password है उसको एंटर करना पड़ेगा तो जैसे मैंने यहाँ पर password डाल दिया उसको बाद मेरा reset network setting option आ गया है मैं इसको पर click करता हूँ और मेरा जो iPhone है वो completely network setting को reset करने लग गया यहाँ पर आप देख सकते हो तो यह एक बर है ना completely इस चीज को प्रोसेस को करेगा और एक बरी मलकी reboot हो जाएगा आपका device एक बर इसको reboot होने देते हैं तो यहाँ पर जो हमारा network setting है वो completely reset हो चुकी है password बगेरा input कर दिया है मैंने तो हमारा जो device अब reboot होके आ चुका है तो इन दो तरीकों का use करके आप अपनी जो network है ना उसको improve कर सकते हो मतलब की network strength को improve कर सकते हो और जो second method है काफी legit है यहाँ पर इसको आप use definitely कर लेना और अगर आपको थोड़ा बहुत दिक्कत आ यह तो airplane mode से भी हो जाएगा और इसके बाद एक मला आपको दिक्कत आ सकती है तो यहाँ पर आपको general में जाना है और about में जाके यहाँ पर आपको जो name है ना device का वो change हो जाएगा खाली iPhone हो जाएगा तो उसके आगे आप अपना name जो है उसको वापिस लगा लेना एक बार त वीडियो को लाइक हो चानल को सब्सक्राइब जुरूर कर लेना ताकि एसी और इंट्रेस्टिंग वीडियो जीन फ्यूचर में आपके लिए लिए लेके आता रहूं